इस बीच एक बड़ी जानकारी, Nitish Kumar ने संयोजक बनने से इनकार कर दिया है। इंडी गठबंधन का जिक्र कर रहे हैं, वर्चुअल बैठक हो रही थी, वो खत्म हो गई है। Nitish Kumar संयोजक नहीं बनेंगे, प्रस्ताव को सीधे तौर पर ठुकरा दिया। congress के संयोजक के पक्ष में Nitish Kumar, लेकिन खुद ये पद नहीं संभालने वाले हैं। इंडी गठबंधन की बैठक चल रही थी, वर्चुअल बैठक खत्म हुई है। संयोजक के तौर पर किसी और व्यक्ति का चयन होना चाहिए, उनकी तरफ से कहा गया है, लेकिन खुद संयोजक की जिम्मेदारी नहीं संभालेंगे Nitish Kumar. वर्चुअल बैठक में इस बात को स्पष्ट किया। अलग-अलग नेता अलग-अलग दलों के इस बैठक में जुड़े। सीधे आपको लिए चलेंगे सहयोगी अशरफ के पास। अशरफ, सीधे इनकार Nitish Kumar का, क्या वजह इसके पीछे?
हाँ बिल्कुल, आज उन्होंने इंडिया गठबंधन की वर्चुअल बैठक हो रही थी तो उसमें साफ इनकार कर दिया गया कि मैं संयोजक नहीं बनूँगा। हालाँकि उनका प्रस्ताव रखा गया, उन्होंने प्रस्ताव को, को अस्वीकार कर दिया और सलाह दी कि congress की तरफ से किसी को संयोजक बनाया जाए। congress एक विपक्ष में सबसे बड़ा दल है तो संयोजक की जिम्मेदारी उनको देनी चाहिए थी। अब Nitish Kumar ने क्यों संयोजक पद का अस्वीकार किया है, इसको लेके भी कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। हालाँकि जो विपक्षी दल हैं बिहार के, वो लोग पहले ही इस बात को कहते आ रहे थे कि Nitish Kumar को अपने ही दल में नहीं कोई सुनता तो गठबंधन में कौन उनकी सुनेगा, इंडिया गठबंधन के अलायंस में नहीं। तो सवाल अब कई उठ रहे हैं, लेकिन अब जो बड़ा सा सवाल जो इंडिया गठबंधन के सामने है कि वो क्या बिना संयोजक के ही रहेंगे या संयोजक बनाएँगे, और बनाएँगे तो किसको जिम्मेदारी दी जाए जो सभी दलों को एक साथ लेकर चले और लोकसभा चुनाव में भाजपा सरकार को मजबूती से टक्कर दे। लेकिन अब इस असमंजस में जो स्थिति आ गई है विपक्षी INDIA Alliance की, तो वो काफी ऐसा ही लग रहा है असमंजस के दौर से गुजर रहे हैं। कौन जिम्मेदारी संभालेगा इसको लेकर अभी तय नहीं है, लेकिन हाँ ये जरूर है कि Nitish Kumar के संयोजक का पद का अस्वीकार करने से इंडिया गठबंधन के सामने एक बड़ी समस्या जरूर आएगी, क्योंकि सभी को एक समन्वय के साथ लेकर चलना था लोकसभा चुनाव में कि हर दल, क्योंकि एक बात रखी गई थी कि जिस दल जो राज्य में मजबूत है वो उसको आगे लेके चले, तो ऐसे में सभी दलों को, को साथ समन्वय बनाना और उसमें congress को भी साथ लेके आ, के आगे बढ़ना एक बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि करीब करीब congress हर राज्य में है, लेकिन हाँ कई राज्यों में वो बहुत मजबूत स्थिति में नहीं है।
हम्म।
कुछ राज्यों में जो और क्षेत्रीय दल हैं, चाहे वो आरजेडी हो या समाजवादी पार्टी हो, आम आदमी पार्टी हो, तो वो मजबूत हैं।
हम्म।
तो ऐसे में उन लोगों को साथ रखना अपना एक बड़ी चुनौती है। बिना संयोजक के ये एक बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य होगा और इंडिया गठबंधन इस चुनौती से कैसे पार पाएगा इसके लिए सबको इंतजार है। और थोड़ा इंत, और इन सवालों का जवाब भी INDIA Alliance को ही देना पड़ेगा।
और फिर सोचिए कि सीट शेयरिंग में कितनी परेशानी आने वाली है।
जी अवंतिका।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका अशरफ इस पूरी जानकारी के लिए। फिलहाल तो सीधे तौर पर संयोजक का पद ठुकरा दिया Nitish Kumar ने, कह रहे थे कि Congress की तरफ से ही संयोजक होना चाहिए। आगे बढ़।